ओम शान्ति ओम शांति आज की तारिख है पाँच तीन पंद्रा और आज की ज्ञान मुरली का सिर्षक है, मीठे मीठे बाप दादा कहते हैं, मीठे बच्चे तुमने बाप का हाथ पकड़ा है, तुम ग्रहष्ट व्यवहार में रहते भी बाप को याद करते करते, तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएंगे. तो ये था आज का सिर्षक, और आज का फिर प्रश्ण है, तुम बच्चों के अंदर में कौन सा उल्लास रहना चाहिए, तक्त नशीन बनने की विदी क्या है? तो उत्तर है, सदा उल्लास रहे की ग्यान सागर बाप में रोज ग्यान रतनों की थालियां भर-भर कर देते हैं. जितना योग में रहेंगे, उतना बुद्धी क्या होती जाएगी? बाबा कहते हैं, बुद्धी कंचन होती जाएगी. ये अविनाशी ग्यान रतन ही साथ में जाते हैं. और तक्तन अशीन बनना हैं, तो माता पिता को पूरा पूरा फालो करो. उनकी स्रीमत अनुसार चलो. औरों को भी आप समान बनाओ. मुर्ली की शुरुवात, ओम शान्ती. रूहानी बच्चे इस समय कहां बैठे हैं? कहेंगे रूहानी बाप की युनिवर्सिटी, अथवा पाटशाला में बैठे हैं. बुद्धी में हैं कि हम रूहानी बाप के आगे बैठे हैं. वो बाप हमको सृष्टी के आदी मध्य और अंत का राज समझाते हैं. अथवा भारत का राईज और फॉल कैसे होता है? भारत का उत्थान और पतन कैसे होता है? ये भी बताते हैं. तो भारत जो पावन था. अभी बाबा बताते जा रहे हैं कि भारत जो पावन था वो अभी पतित है. भारत सिर्ताज था. फिर किस ने जीत पाई उसके उपर? रावन ने. तो राजाई गवा दी तो फॉल हुआ ना? फिर गिर्तिकला में आ गए. कोई राजा तो है नहीं. अगर होगा भी तो वो पतित ही होगा. इस ही भारत में सूरेवांशी महाराजा महारानी थे. सूरेवांशी महाराजाई और चंद्रवांशी राजाई थे. ये बातें अब तुम्हारी बुद्धी में है. दुनिया में ये बातें कोई नहीं जानते. तुम बच्चे जानते कि हमारा रूहानी बाप हमको पढ़ा रहे हैं, रूहानी बाप का हमने हाथ पकड़ा है, सभी ने हाथ पकड़ा हुआ है ना, रूहानी बाबा के हाथ में अपना हाथ दिया है ना, भले हम रहते हैं ग्रहस्त व्यवहार में, परंतु बुद्धी में है कि अभी हम संगम पर खड़े हैं, पतित दुनिया से हम पावन दुनिया में जाते हैं, कल यूग है पतित यूग, सत यूग है पावन यूग, पतित मनुष्य पावन मनुष्यों के आगे जाकर नमस्ते करते हैं, है तो वह भी भारत के मनुष्य, परन्तु वह दैवी गुणवाले हैं, जिनको नमन करते हैं वो दैवी गुण वाले हैं कि हम भी बाप के द्वारा ऐसे दैवी गुण धारन कर रहे हैं सत्युग में ये पूर्शार्ट नहीं करेंगे वहां तो है प्रालब्द, यहां पूर्शार्थ कर दैवी गुन धारण करने है, बाबा कहते हैं, सदैव अपनी जाच रखनी है, कि हम बाबा को कहां तक याद कर, तमो प्रधान से सतो प्रधान बन रहे हैं, जितना बाब को हम याद करेंगे, उतना सतो प्रधान बनेंगे, अभी भी पतित दुनिया पतित भारत है, पावन दुनिया में पावन भारत था, तुम्हारे पास प्रदर्शनी आदी में भिन्न भिन्न प्रकार के मनुष्य आते हैं, कोई कहते हैं, जैसे बोजन जरूरी है, वैसे ये विकार भी भोजन है, इनके बिगर मर जाएंगे, अब ऐसे ऐसे बोलने वाले के लिए समझा जाता है कि कोई बहुत अजामिल जैसे पापी होंगे जो ऐसे ऐसे कहते हैं बोलना चाहिए कि क्या इस विगर तुम मर जाएंगे जो बोजन से इनकी भेट करते हो स्वर्ग में आने वाले जो होंगे वह होंगे सत्तो प्रधान फिर पीछे सत्तो रजो और तमों में आते हैं जो पीछे आते हैं उन आत्माओं ने निर्विकारी दुनिया तो देखी ही नहीं है तो वो आत्माएं ऐसे ऐसे कहेंगी कि इन विगर तो हम रह नहीं सकते तो बाबा ने राज भी बताया कि कौन सी आत्माएं ऐसे जवाब देती हैं कि वही हम विकारों विगर नहीं रह सकते हैं आगे मिठे मिठे बाप दादा समझाते हैं कि सूर्यवाउशी जो होंगे उनको तो फौरण बुद्धी में आएगा कि ये तो सत्य बात है बरोबर स्वर्ग में विकार का नाम निशान नहीं था भिन भिन प्रकार के मनुष्य भिन भिन प्रकार की बाते करते हैं तो बाबा कहते हैं तुम समझते हो कि कौन कौन फूल बनने वाले हैं कोई तो काटे ही रह जाते हैं स्वर्ग का नाम है फूलों का बगीचा और यह है काटों का जंगल काटे भी अनिक प्रकार के होते हैं ना अभी तुम जानते हो हम फूल बन रहे हैं बरोबर यह लक्ष्मी नारायन सदा गुलाब का फूल है इनको कहेंगे किंग ओफ फ्लावर्स दैवी फ्लावर्स का राज तो बने हैं न, तुम जानते हो, अभी हम इश्वरिय फैमिली के बने हैं, पहले तो इश्वर को जानते ही नहीं थे, बाप ने आकर के ये फैमिली बनाई है, बाप पहले स्त्री को एडप्ट करते हैं, फिर उन द्वारा बच्चों को रचते हैं, तो कौन सी स्त्री को एडप किया बाबा ने पहले ब्रह्मा को एडॉप्ट किया और फिर हम बच्चों ने कहा तुम मात पिता हम बालक तेरे तो बाबा ने भी इनको एडॉप्ट किया फिर इन द्वारा बच्चों को रचा है यह सब ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारिया है ना तो यह नाता प्रवर्ति उसमें कोई ममा बाबा नहीं कहते यहां तुम ममा बाबा कहते हो वहां सन्याशियों के जो followers हैं वह उनको मात पिता नहीं कहते परंतु यहां तो हम ममा बाबा कहते हैं और जो सत्संग हैं वो सब हैं निवर्ति मार्ग के ये एक ही बाप है जिसको मात पिता कहकर पुकारते हैं बाप बैट समझाते हैं कि भारत में पवित्र प्रवर्ति मार्ग था मैं फिर से वही प्रवर्ति मार्ग स्थापन करता हूं। बाबा कहते हैं तुम जानते हो कि हमारा धर्म बहुत सुख देने वाला है। फिर हम और पुराने धर्म वालों का संग क्यों करे। तुम स्वर्ग में कितने सुखी रहते हो। हीरे जवारातों के महल होते हैं, यहां भले अमेरिकार रशियादी में कितने शहुकार हैं, परंतु स्वर्ग जैसे सुख हो न सके, सोने की इंटों जैसे महल तो कोई बना भी न सके, सोने के महल होते ही हैं सत्य युग में, यहां सोना है ही कहां, वहां तो हर जग हीरे जवार लगे हुए होंगे सिर्फ सोने की इंटंगी लेकिनुव कहती हैं दिवारों के अंदर में कि यहा जवाराथ लगे हुए होंगे यहां तो हीरों का भी कितना दाम हू गया है कि यहां तो कोई यह ns कभी किमिल छाएंगे बाबाने समझाया है नई दुनिया में फिर सब नई खानिया भर्तू हो जाएंगे अभी ये सब खाली होती रहेंगे, दिखाते हैं, सागर ने हीरे जवारातों की थालियां भेंट की, हीरे जवारात तो वहां तुमको ढेर मिलेंगे, सागर को भी देवता रूप समझते हैं, तुम हो वाप तो में सागर है तो सदा उल्लास रहे कि ज्न सागर बाप हमें हम रोज ग्न रत्नों जवारतों की ठालियां भर देते हैं बाकि यह तो पानी का सागर है बाप तुम बच्चों को ज्यान रत्न देते हैं जो तुम बुद्धी में भरते हो जितना योग में रहेंगे उतना बुद्धी कंचन होती जाएगी तो सारा मदार बुद्धी को भी पवित्र बनाने का किस पर रहा बाबा की याद पर तो बाबा कहत जितना हम योग में रहेंगे, उतना बुद्धी कंचन होती जाए, यह अविनाशी ज्ञान रतन ही, तुम साथ में ले जाते हो, बाप की याद और यह नौलेज है मुख्य, लोग कहते हैं मरते हैं तो, खाली आये थे, खाली हाथ जाएंगे, लेकिन बाबा कहते हैं कि नहीं, हम बच्चे रत्नों से भर्तु हो करके रत्नों को साथ में ले जाते हैं, आगे बाबा कहते हैं कि तुम बच्चों को अंदर में बड़ा उल्लास रहना चाहिए, बाप भी गुपत है और तुम भी गुपत से नहो नॉन वायलेंज, अहिन सक, अननोन वारियर्स भी कहते हैं न फलाना बहुत पहलवान वारियर्स है परन्तु नाम निशान का पता नहीं है ऐसे तो हो इनी सकता गवर्मेंट के पास एक-एक का नाम निशान पूरा होता है unknown warriors, non-violence ये तुम्हारा नाम है सबसे पहली-पहली हिंसा है ये विकार की किसी भी विकार के वश यदि किसी को दुख दिया तो बाबा कहते हैं ये है पहली-पहली हिंसा जो ही आदी-मध्य-अंत दुख देता है इसलिए तो कहते हैं कि हे पतीत-पावन हम पतीतों को आकर के पावन बनाओ पावन दुनिया में एक भी पतीत होई नहीं सकता काईदा ही नहीं कि जब दिन का उजाला अर्थात बेहद का उजाला है ब्रह्मा का दिन है पावन दुनिया सत्यूग है वहाँ एक भी पतीत या अपवित्र हो नहीं सकता ये तुम बच्चे जानते हो कि अभी ही हम भगवान के बच्चे बने हैं बाप से वर्षाल लेने के लिए परन्तु माया भी कम नहीं है माया का एक ही थपड ऐसा लगता है जो एक दम वो गटर में गिरा देती है सभी ध्यान पर रखे ये बात माया को कभी भी चांस न दें कि माया थपड लगावे और एक दम गटर में जाके गिरे विकार में जो गिरते हैं तो बुद्धी एक दम चट हो जाती है बाप कितना समझाते हैं आपस में देहधारी से कभी प्रीत नहीं रखो तुमको प्रीत रखनी है एक बाप से कोई भी देहधारी से प्यार नहीं रखना है महबत नहीं रखनी है महबत रखनी है उनसे जो देह रहीत विचित्र बाप है बाप कहते हैं यदी महबत रखनी है तो किस से रखें उनसे रखें जो देह रहीत विचित्र बाप है तो बाप कितना समझाते रहते हैं फिर भी समझते नहीं तकदीर में नहीं है तो एक दोकी दे हमें फश पड़ते हैं, बाबा कितना समझाते हैं, कि तुम भी रूप हो, आत्मा और परमात्मा का रूप तो एक ही है, आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती, आत्मा अविनाशी है, हर एक का ड्रामा में पार्ट नुदा हुआ है, अभी कितने धेर मनुष्य है फिर नव दस लाख होंगे, सत्युग में बहुत जन संख्या थोड़ी हो जाती है, सत्युग आदी में कितना छोटा जाड़ होता है, प्रलय तो कभी होती नहीं, यह जो कहते हैं प्रलय होती है, बाबा कहते हैं, प्रलय कभी होती नहीं, तुम जानते हो, जो भी मनुष्य म उन सब की आत्माएं मूल वतन में रहती है उनका भी ज्ञाड है बीज डाला जाता है तो उनसे सारा ज्ञाड निकलता है न तो पहले पहले दो पत्ते निकलते हैं तो ये भी बेहद का ज्ञाड है गोले पर समझाना यानि श्रिष्टी चक्र पर समझाना कितना सहज है विचा करो अभी है कल्यूग सत्यूग में एक ही धर्म था तो कितने थोड़े मनुष्य होंगे अभी कितने मनुष्य और कितने धर्म है इतने सब जो पहले नहीं थे वो फिर कहां जाएंगे बाबा कहते है शृष्टी के अंत में सभी आत्माइं उपर चली जाती हैं तो तुम्हारी गुद्धी में सारा ज्यान है जैसे बाप ज्यान का सागर है वैसे तुम को भी मास्टर ज्यान सागर बनाते हैं तुम पढ़कर के ये पद पाते हो बाप स्वर्ग का रचईता है, तो स्वर्ग का वर्षा भारतवासियों को ही देते हैं, बाकी सब को वापस घर ले जाते हैं, बाप कहते हैं, मैं आया हूं तुम बच्चों को पढ़ाने, जितना पुर्शार्थ करेंगे, उतना उंच पद पाएंगे, जितना स्रीमत पर चले पर चलेंगे, तो सारा मदार पुर्शार्थ पर है, मम्मा बाबा के तक्त नशीन बनना है, तो पूरा पूरा फालो फादर मदर, तक्त नशीन बनने के लिए उनकी चलन अनुसार चलो, जैसे मात पिता, मम्मा बाबा अपनी चलन चलते हैं, ऐसे उनको फालो करके चलो, औरों को भी आपसमान बनाओ, बाबा अनेक प्रकार की युक्तियां बच्चों को बतलाते हैं, एक तो बैज पर ही तुम किसी को भी अच्छी रीत बैठ समझाओ, पुर्षोतम मास होता है, तो बाबा कह देते हैं, कि चित्र फ्री दे दो, हाँ बाबा कहते हैं, पुर्षोतम मास आता है, तो फिर चित्र फ्री दे दो, बाबा सोगात देते हैं, पैसे हाथ में आ जाएंगे तो जरूर समझेंगे कि बाबा का भी खर्चा तो होता है ना, तो फिर जल्दी भेज देंगे, घर तो एक ही है ना, इन ट्रांसलाइट के चित्रों की प्रदर्शनी भी बनेगी, तो कितने देखने आएंगे, पुन्य का काम हुआ ना, मनुष्यों को काते से फूल, पापात् तुमा बाबा बनाते हैं, इसको विहंग मार्ग कहा जाता है, प्रदर्शनी में स्टॉल लेने से आते बहुत हैं, खर्चा भी कम होता है, तुम यहां आते हो, बाप से स्वर्ग की राजाई खरीद करने, तो प्रदर्शनी में भी आएंगे, स्वर्ग की राजाई खरीद क करने आएंगे यहती है ना तो बाप कहते हैं इस ज्ञान से तुमको बहुत सुख मिलेगा इसलिए अच्छी रिती पढ़कर पुर्शार्थ करके फुल पास होना चाहिए बाप ही बैठ अपना और रचना के आदी मद्य अंत का परिचय देते हैं और कोई यह परिचय दे न सक करें अब बाप द्वारा तुम त्रिकाल दर्षी बनते हो बाप कहते हैं मैं जो हूं जैसा हूं मुझे यथा तरीती से कोई जानते नहीं तुमारे में भी नंबरवार है अगर यथा तरीती जानते तो कभी भी छोड़ते नहीं, यह है पढ़ाई, भगवान बैठ पढ़ाते हैं, कहते हैं, मैं तुम्हारा ओविडियन्ट सर्वन्ट हूं, बाप और टीचर दोनों ओविडियन्ट सर्वन्ट होते हैं, ड्रामा में हमारा पार्टी ऐसा है, फिर सब को साथ में ले जाऊंगा, श्री मत पर चल, पास्वित ओनर होना चाहिए, पढ़ाई तो बहुत सहज है, सबसे बुढ़ा तो यह पढ़ाने वाला है, श्री बाबा कहते हैं, मैं बुढ़ा नहीं, लेकिन ब्रह्मा बाप की बात हो रही है, अब आत्मा तो कभी भी बुढ़ी नहीं होती, बाकि पत्थर तब तो तुम को भी पारस बुद्धी बनाने आता हूं, कल्प कल्प आता हूं, अनगिनत बार तुम को पढ़ाता हूं, फिर तुम वापस भूल जाएंगे, सत्युग में इस ज्ञान की दरकार ही नहीं रहती, कितना अच्छी रिकी बाप समझाते हैं, ऐसे बाप को फिर फारकती दे देते हैं, इसलिए कहा जाता है, कि महान मुर्क देखना हो, तो यहां देखो, ऐसा बाप, जिससे स्वर्ग का वर्सा मिलता है, उनको भी छोड़ देते हैं, बाप कहते हैं, तुम मेरी मत पर चलेंगे, तो अमर लोक में विश्व के महाराजा और महारानी बनें तो यह है, बाबा कहते हैं, मृत्यू लोक, बच्चे जानते हैं, कि हम सो पुझ्य देवी देवता थे, अभी हम क्या बन गए हैं, पतीत भिखारी, क्यों बाबा कहते हैं, पतीत भिखारी, क्योंकि विश्य विकारों के कारण पतीत बने, और भिखारी बाबा इसलिए कहते कि हम हर बात बाप के आगे रखते हुए बीख मांगते हैं, हमें शुक दो, हमें शान्ती दो, हमें आनन्द दो, तो बाबा कहते हैं सिर्फ गुन नहीं मांगते, लेकिन जो भी जीवन के अंदर छोटी बड़ी चीजें चाहिए, वह भी बाबा से मांगते रहते हैं, अब फिर हम सो प्रिंस बनने वाले हैं सब का एकरश पूर्शार्थ तो हो न सके कोई टूट पड़ते हैं तो कोई ट्रेटर भी बन पड़ते हैं ऐसे ट्रेटर्स भी बहुत हैं उनसे बात भी नहीं करनी चाहिए हाँ बाबा कहते हैं कई चलते चलते तूट जाते हैं जब तूट जाते हैं तो क्लास में आना छोड़ देते हैं निश्चय बुद्धी से संवशय बुद्धी बन जाते फिर जब संवशय बुद्धी बन जाते तो ट्रेटर बन पड़ते हैं यानि बाबा और बाबा के घर की बदनामी करना शुरू कर देते हैं, तो बाबा कहते हैं, ऐसे ट्रेटर्स भी बहुत है, उनसे बात भी नहीं करने चाहिए, सिवाए ग्यान की बातों के और कुछ पूछे, तो समझो कि ये शैतानी है, संग तारे, संग बोडे, बाबा कहते हैं, यदि आपको कोई ग्यान की बातों को छोड़कर और अलग-अलग बाते पूछते हैं, दुनियवी बाते, तो बाबा कहते हैं, समझ लो, उसका मन शैतान से भरा हुआ है, कौन शैतान? रावन उनसे ये काम करा रहा है, तो बाबा कहते हैं, संग तारे कु संग बोडे, जो ग्यान में हुश्यार, बाब कहते हैं, संग किसका करो, जो ग्यान में हुश्यार हैं, जो बाबा के दिल पर चड़े हुए हैं, बाबा को ज्यादा याद करते हैं, तो बाबा कहते हैं, उनका संग करो, वह तुमको ग्यान की मिठी मिठी बातें सुनाएंगे, अच्छा, अब क्या सुनेंगे, मिठे मिठ कि दौरा याद प्यार तो मीठे मीठे सिकी लदे सर्विष बुल वफादार फर्मान बरदार बच्चों को मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते हम रूहानी बच्चों का रूहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते अब धारना के लिए मुख्य सार की दो बातें सुनेंगे नमबर एक है जो देह रही तविचित्र है वो कौन है निराकार बाबा तो जो देह रही तविचित्र है उस बाप से महबत रखनी है किसी देह धारी के नाम रूप में बुद्धी नहीं फसानी है तो बाबा कहते हैं महबत किसे रखनी है एक बाबा से तो धारना क्या हो मेरा तो एक बाबा दूसरा न कोई और देधारी के नाम रूप में बुद्धी क्यों नहीं फसानी है क्योंकि माया का थपड़ न लगे ये संभाल करनी है नंबर दो है जो ज्ञान की बातों के सिवाए दूसरा कुछ भी सुनाए उसका संग नहीं करना है फुल पास होने का उर्शार्थ करना है काटों को फूल बनाने की सेवा करनी है वर्दान है सत्गुरु बाप के द्वारा की स्वमान द्वारा अभिमान को समाप्त करने वाले सदा निर्मान भव बाबा कहते हैं अभिमानी व्यक्ती कभी भी जुक नहीं पाता अभीमानी व्यक्ति कभी नम्रता से बात नहीं कर सकता इसलिए बाबा कहते हैं कि स्वयम के स्वमान में स्थित रहेंगे तो अभीमान नहीं आएगा अभीमान पर हम विजय प्राप्त करेंगे तो इसलिए बाबा कहते हैं कि जो अभीमान पर विजय होता है वो निर्मान होता है तो बाबा कहते हैं अभीमान को समाप्त करने वाले सदा निर्मान भवव जो बच्चे स्वमान में रहते हैं उन्हें कभी भी अभीमान नहीं आ सकता वे सदा निर्मान होते हैं जितना उतना ही हाजी में निर्मान, छोटे बड़े ग्यानी अग्यानी माया जीत या माया वश गुणवान हो या कोई एक दो अवगुणवान भी हो अर्थात गुण्मान बनने का पुर्षार्थी हो, लेकिन स्वमान वाले सभी को मान देने वाले दाता होते हैं, अर्थात स्वयम संपन्न होने के कारण सदार रहम दिल होते हैं, स्लोगन है आज का, स्ने ही सहेज याद का साधन है, स्ने में स्वतही याद स्ने ही की आती रहती है, इसलिए बाबा कहते हैं, ये स्ने जो बाप के साथ है हमारा, वही याद का सहेज साधन है, इसलिए सदा स्ने ही रहना और स्ने ही बनाना, अच्छा, ओम, शान्ती.